हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और ज़बरदस्त वीडियो में। और इस वीडियो में देखिए आज हम देखने वाले हैं दो रेलवे सेक्टर के शेयर जिनका नाम है IRFC और RVNL। और दोनों ही शेयर में बहुत अच्छे टारगेट्स अभी निकल के आ रहे हैं और दोनों ही कंपनियां तो अच्छी हैं, लेकिन कुछ न्यूज़ भी इनके रिगार्डिंग निकल के आ रही हैं, वो हम देखने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि कहाँ अभी share price इसका जा सकता है। अभी फ़िलहाल अगर हम देखें तो IRFC हमारा 10% की गिरावट के साथ, 10% से भी ज़्यादा की गिरावट है और इसके साथ ये सत्ताईस रुपये अस्सी पैसे पर बंद हुआ है। लेकिन ये फ्यूचर में कहाँ तक जा सकता है उसको हम जानने की कोशिश करेंगे। देख लेते हैं देखिए शेयर के बारे में। वैसे तो देखिए 100% मोनोपोली शेयर है ये, और इसका अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो 86% प्रमोटर्स के पास है, FII के पास 1%, DII के पास लगभग सवा तीन परसेंट और पब्लिक के पास है 9%। तो अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न है, अच्छा क्या बहुत अच्छा है इसको हम बोलेंगे। और देखिए इसके OFS से भी निकल कर एक न्यूज़ आ रही थी जिसमें कि 11% स्टेक भारत सरकार बेचने वाली है 2024 में। तो फिलहाल तो कोई ऐसा डर नहीं है कि इस समय ही OFS आ जाएगा, क्योंकि देखिए Share market का रूल कहता है कि प्रमोटर्स के पास 75% से ज़्यादा का स्टेक नहीं होना चाहिए। तो इसमें है 86%, तो 11% सरकार को सेल करना पड़ेगा। लेकिन ये 2024 में सेल करेगी तो 2023 में कोई भी इसमें ऐसी दिक्कत आने वाली नहीं है कि OFS आ जाएगा और मार्केट में थोड़ा रेट कम हो जाए। तो अभी ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। OFS का खतरा अभी इस शेयर पर नहीं है। और देखिए अभी ये जो 11% सेल का जो निर्णय है ये अभी लिया भी नहीं गया है पूरी तरीके से, ये अगले साल नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में ये लिया जाएगा कि 2024 में भी लाना चाहिए या नहीं। तो कोई ऐसी बड़ी बात अभी डरने वाली नहीं है कि OFS आएगा और सस्ते रेट पे मिले। अभी हमें मार्केट में करेक्शन देखने को मिल रही है, जिसके साथ ही ये शेयर भी हमें गिरता हुआ दिखाई दे रहा है और बहुत अच्छे प्राइस पर सत्ताईस रुपये पर ये फ़िलहाल अभी ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, सत्ताईस से अट्ठाईस रुपये पर। तो अभी बहुत सस्ते रेट पर मिल रहा है। और देखिए जो बाज़ार के एनालिटिक्स होते हैं उन्होंने इसमें एक टारगेट दिया है उनतालीस रुपये का, सैंतीस से उनतालीस रुपये ये जा सकता है। और देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि अभी जो है इसमें एक हेल्दी करेक्शन हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि मार्केट भी गिरा हुआ है, लेकिन ये अभी सैंतीस से चालीस तक ये जा सकता है। और कब तक, यहाँ नीचे दिया हुआ देखिए, जब तक बजट, बिफोर द बजट, मतलब बजट से पहले, और बजट कब है, फरवरी में, तो फरवरी से पहले पहले ये सत्ताईस रुपये का शेयर सैंतीस रुपये से चालीस रुपये तक हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। ऐसा ही जो बाज़ार के एनालिटिक्स होते हैं उनके द्वारा बताया जा रहा है। और देखिए पहले भी इसने 50% से ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है ये, और अगर ईयर टिल डेट की बात करें तो 78% का रिटर्न इस शेयर ने अभी तक अपने शेयर होल्डर्स को दिया है।
देखिए, कल के ट्रेडिंग सेशन की अगर हम बात करें तो जैसे ही कल मार्केट खुलता है नौ पंद्रह पर तो चार लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ सैंतालीस शेयर उठा लिए जाते हैं और तीन लाख बहत्तर हज़ार सतासी शेयर। तो ये दो ब्लॉक डील होती हैं और कितने छत्तीस रुपये पैंतालीस पैसे और छत्तीस रुपये तीस पैसे पर। उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आती है और छः लाख अट्ठासी हज़ार नौ सौ इक्यानवे शेयर पैंतीस रुपये नब्बे पैसे पर बेच दिए जाते हैं नौ पंद्रह पर ही। तो ये दिन भर चलता रहता है। फिर नौ सत्रह पे भी देखिए छः लाख इकतीस हज़ार चार सौ अस्सी शेयर उठाए जाते हैं पैंतीस रुपये नब्बे पैसे के हिसाब से। और फिर नौ बजकर छब्बीस मिनट पर फिर सेल किया जाता है सात लाख बत्तीस हज़ार, सॉरी, सात लाख तेईस हज़ार चार सौ तिरपन। तो पूरे दिन भर ये ट्रेडिंग चलती रहती है और लास्ट में जाकर शेयर हमें दस परसेंट की गिरावट के साथ बंद होता हुआ दिखाई देता है। देखिए, पूरा मार्केट रेड था, सारे शेयर्स में गिरावट थी तो इसमें भी हुई। लेकिन अगर हम इसके प्रॉफिट्स की और सेल्स की बात करें तो देखिए 2019 से लगातार बढ़ते हुए हमें दिखाई देंगे। तीन से छः हो चुके हैं सिर्फ दो सालों में, तो डबल हो गया है और हमेशा से ये बढ़ते हुए ही हमें दिखाई दे रहे हैं। रेवेन्यू भी कंपनी ज़्यादा कर रही है और ये जो है hundred percent, hundred percent monopoly share है, तो डरने वाली इसमें बात कोई ऐसी है नहीं। बहुत अच्छा रिटर्न इन फ्यूचर हमें मिलेगा। लेकिन फिर भी देखिए, इन्वेस्ट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें। हम अपनी ओर से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं देते हैं, तो आप अगर इसमें बाय या सेल करना चाहते हैं तो अपनी एनालिसिस ज़रूर कर लें। अब बात करते हैं देखिए RVNL की, और RVNL जो है हमारा सत्तर रुपये पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। लगभग पाँच परसेंट की गिरावट इसमें भी आई है कल के ट्रेडिंग सेशन में, जो कि हर किसी में ही थी। सारे शेयर लगभग चार से पाँच परसेंट तो गिरे ही हैं। बहुत से शेयर ऐसे भी थे जो पंद्रह परसेंट बीस परसेंट भी गिरे, तो उसमें ये भी करेक्शन में आया है। और दोनों ही कंपनियां नो डाउट बहुत अच्छी कंपनियां हैं, कभी भी इनमें इन्वेस्ट किया जा सकता है, लेकिन कम से कम दस साल के लिए इन्वेस्ट किया जाए तो बेहतर होगा। बहुत अच्छे रिटर्न दस साल में मिलेंगे। लॉन्ग टर्म का ही व्यू लेके हमें चलना चाहिए। हम ट्रेडर्स नहीं हैं कि आज ही ख़रीदा और आज ही हमें प्रॉफिट हो गया, तो हम ऐसा नहीं कर सकते। हमें रुकना पड़ेगा मार्केट में और अच्छे प्रॉफिट लेने हैं तो लंबा ही टिकना पड़ेगा। इसके रिगार्डिंग भी देखिए एक न्यूज़ निकल के आ रही है। इसे एक ऑर्डर मिला है बहुत बड़ा, इसने एक बिड जीती है जिसमें कि इसने तेलंगाना में एक ये प्लांट लगाने वाले हैं। ये होगा कोच मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री होगी, वहाँ ये फैक्ट्री लगाएंगे तेलंगाना में। साथ ही साथ जो बिड जीती है इन्होंने वो जीती है वैगन रिपेयर वर्कशॉप की।
तो बहुत अच्छे कॉन्ट्रैक्ट कंपनी को मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। और पहले से भी आपने देखा होगा तो पिछहत्तर हज़ार करोड़, पिछहत्तर हज़ार करोड़ के ऑर्डर इसके पास पड़े हुए हैं। ऑर्डर बुक बहुत तकड़ी है इसकी। अगले पाँच से सात सालों तक कंपनी के पास बहुत भारी मात्रा में काम है, बहुत इसकी जो वर्कबुक है वो भरी पड़ी है। तो हमेशा पाँच छः साल तक तो ये कहीं नहीं जाने वाली, बहुत तगड़े ऑर्डर इसके पास पड़े हुए हैं कंपनी के। देखिए मार्केट कैप सिर्फ और सिर्फ तेरह हज़ार एक सौ सड़सठ का है और करंट प्राइस तिरसठ का है। तो अच्छे रेट पर इस समय हमें बहुत रीजनेबल प्राइस में ये शेयर मिल रहा है। बुक वैल्यू तैंतीस की है, नौ का पी, और अगर हम आर ओ ई देखें तो लगभग बीस परसेंट का है। और जो चार धाम प्रोजेक्ट है वो भी इसी के अंडर चल रहा है। और तेरह हज़ार करोड़ की कंपनी होने के बावजूद, सिर्फ तेरह हज़ार करोड़ की कंपनी, उसके बावजूद भी पिछहत्तर हज़ार करोड़ की ऑर्डर बुक और फिर एक बिड और कल इसने जीत ली है, वो अभी हमने आपको पीछे दिखाई है। अच्छे सी ए जी आर हमें देते हुए दिखती है कंपनी, चौबीस परसेंट से ऊपर का पाँच सालों में, और एक डिविडेंड भी बत्तीस परसेंट का कंपनी देती है। बहुत शानदार इसका जो फ्यूचर हो सकता है। देखिए अगर हम कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ देखें तो पिछले पाँच सालों से सत्ताईस परसेंट और प्रॉफिट ग्रोथ पाँच परसेंट, सॉरी पाँच सालों में चौबीस परसेंट से, और सी ए जी आर तीन साल का दिया है चालीस परसेंट से बढ़ा है। तो बहुत शानदार रिटर्न हमें कंपनी देते हुए दिख रही है। दोनों ही कंपनियां नो डाउट बहुत अच्छी होने वाली हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम दोनों का देखें तो इसका भी देखिए, RVNL का भी अठहत्तर परसेंट से ज़्यादा प्रमोटर्स होल्डिंग है, एफ I आई के पास पौने दो परसेंट और डी I आई भर के माल उठाया हुआ है लगभग साढ़े सात परसेंट, और पब्लिक के पास है सिर्फ साढ़े बारह परसेंट। तो दोस्तों दोनों कंपनियां शानदार हैं, इन्वेस्ट करना ना करना लेकिन आप ही के ऊपर बात है। अपनी एक बार एनालिसिस ज़रूर कर लें इन्वेस्ट करने से पहले। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।